Hello friends and welcome to Soni's world. Friend, आज जो मैं आपको बताऊंगी बताऊंगी कि घर पे आप नीम का तेल कैसे बना सकते हैं। नीम के तेल के बहुत ही ज़्यादा फायदे होते हैं, बेनिफिट्स होता है। जो पहला बेनिफिट्स होता है हमारी स्किन के लिए, यदि आपके पिंपल्स हैं, आपके फेस पे दाने हैं, किसी तरह की एलर्जी है, किसी तरह की खुजली होती है, इचिंग होती है, या रैशेस है, रेड रेड रैशेस हो जाते हैं वो है, तो अगर आपने फेस पे नीम का तेल लगाएंगे तो आपके जितने भी पिंपल्स से रिलेटेड प्रॉब्लम है, स्किन एलर्जी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, वो सारी दूर हो जाएगी। और बालों के लिए किस तरह अच्छा है, अगर आपके बालों में डैंड्रफ है या किसी तरह की इचिंग होती है, किसी लोगों को बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, स्कैल्प में उनके बहुत सारे एंटी जो है फंगल हो जाता है, बैक्टीरियल जो उसमें इचिंग होने लगती है, जख्म पड़ जाते हैं। और अगर आपके बालों में जुए हैं, लीज हैं, तो भी आपके जो बालों को ये है सारी जो रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है वो दूर करता है। ये इसमें एंटीसेप्टिक जो है प्रॉपर्टी होती है, जो हमारी जितनी भी एलर्जीज होती है उसे रिमूव करता है। तो घर पे नीम का तेल बनाना बहुत ही इजी होता है, बहुत ही आप जल्दी बना पाएंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं नीम का तेल बनाना। फ्रेंड, वैसे तो जो नीम का तेल होता है वो बनते हैं नीम के बीजों से, पर वो बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो मैंने नीम का ऑल्टरनेटिव सोचा है, क्योंकि पहले जो मैं मेरे ना पिंपल्स होते थे बहुत ज़्यादा, तो मैंने नीम का तेल लगाना शुरू कर दिया। तो जो नीम का तेल था उससे मेरे जितने भी पिंपल्स थे, मेरी इची स्कैल्प थी, डैंड्रफ था, वो रिमूव हो गया। तो इसलिए मैं आपको ये ऑल्टरनेटिव बता रही हूँ, but it it is as effective as नीम का तेल जो आपको मार्केट में मिलता है। तो जब आपको उसी चीज़ से घर पे बैठ बैठे आप बना सकते हैं तो वही बेनिफिट्स मिल रहे हैं, तो उसमें क्या दिक्कत है, आप नीम के बीज से बनाएं चाहे आप नीम के पत्तों से बनाएं। तो ये मैंने कुछ फ्रेंड्स फ्रेश नीम के पत्ते लिए हैं और ये मैंने कुछ लिए हैं तुलसी के, जो है जो आपके हर किसी के घर में तुलसी अवेलेबल होती है, मैंने तुलसी ली है। ये मैंने लगभग दस से बारह मैंने जो है नीम के पत्ते लिए हैं और ये मैंने पाँच से छः तुलसी के पत्ते लिए हैं। तुलसी भी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। एक तो हमारी जितनी भी एजिंग साइंस होती है, जो हमारे जो यहाँ पे डार्क स्पॉट्स होते हैं या हमारी झुर्रियाँ और झाइयाँ पड़ जाती है, पिगमेंटेशन होती है, उसे भी दूर करते हैं। तो फ्रेंड, हम बनाते हैं कि हम घर पे कैसे नीम का तेल बना सकते हैं, डी I Y homemade जो है नीम का तेल।
फ्रेंड, मैंने एक जार में मिक्सी में ये मैंने तुलसी के पत्ते और जो नीम के पत्ते हैं वो डाल दिए हैं। आप नीम के पत्तों को अच्छे से वॉश कर लें। मैंने नीम के पत्तों को और मैंने जो है तुलसी के पत्तों को अच्छे से वॉश कर लिया था, सुखा लिया था। अब हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे। हमें इतना पानी डालना है कि बस हमें एक पेस्ट मिल जाए, बस थोड़ा सा पानी डालेंगे हम। ये मैंने लगभग एक बड़ा चम्मच पानी डाला है। ये फ्रेंड, मैंने जो नीम और तुलसी को अच्छे से पीस लिया, आप देख सकते हैं। ये ज़्यादा पतला नहीं करना है, इतना पानी डालना है कि जो हमारा नीम और जो तुलसी है वो अच्छे से पिस जाए। और हमने क्या लेना है, हमने लेना है, ये मैंने एक कप लिया है नारियल का तेल। ये फ्रेंड, मैंने जो है कढ़ाई गर्म करी है, इसमें हम डालेंगे अपना नारियल का तेल।
और हमें जो गैस का फ्लेम है वो हमें लो ही रखना है, लो टू मीडियम रखना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है। और हम इसमें डालेंगे अपना जो तुलसी और जो नीम का पेस्ट था वो डाल देंगे और हमें इसे रेगुलर चलाते रहना है। ये फ्रेंड मैंने जो है पेस्ट डाल दिया है। अब हम इसे सिम आंच पे हमें इसे रेगुलर हमें चलाते रहना है और उसे ढकना नहीं है। ये देखिए फ्रेंड पंद्रह मिनट हो चुके हैं, मैं इसे रेगुलर चला रही हूँ और इसका जो कलर है वो चेंज हो रहा है, आप देख सकते हैं। और इसमें जो है तुलसी और नीम के बहुत अच्छी खुशबू आ रही है हल्की हल्की। तो मैं इसे और अभी अच्छे से इन्फ्यूज़ करूँगी। गैस का फ्लेम हमारा लो ही है, गैस का फ्लेम नहीं हमारे ज़्यादा नहीं रखना, लो टू मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना, नहीं तो हमारा जो ये कोकोनट ऑयल है वो जल जाएगा और जितने हमारे तुलसी के पत्ते और जो नीम के पत्ते हैं वो भी जल जाएंगे। हमें सब जो नीम के पत्ते और जो तुलसी के पत्ते हैं इसे हमें जितने भी इसके गुण हैं हमें तेल में इन्फ्यूज़ करने हैं। ये देखिए फ्रेंड मैंने इसे लगभग आधे घंटे से अच्छे से मैं मैं इसको हीट कर रही हूँ, गैस पे है। और आप देख सकते हैं इसमें जितना भी तुलसी और नीम था वो अच्छे से इसमें मर्ज हो चुके हैं, मिक्स हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और हमारे जो कलर है तेल का वो भी काफ़ी ग्रीन हो चुका है। तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी और इसे ठंडा होने देते हैं।
ये देखिए फ्रेंड हमारा नीम और तुलसी का तेल बिल्कुल तैयार है और आप चाहें तो इसे छान सकते हैं, बट मैं इसे छानूंगी नहीं। ये देखिए फ्रेंड हमारा बढ़िया सा नीम और तुलसी तेल तैयार है, आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल ग्रीन हो चुका है और ये हमारे बालों के लिए, हमारे फेस के लिए बहुत अच्छा है। और मैंने इसे एल्यूमिनियम फॉइल से ढक दिया है और आप किसी भी कांच के बर्तन में रख दें जिसका कलर डार्क हो, ब्राउन हो, और उसका अगर लिड है तो ठीक है, वरना आप ऐसे इसको एल्यूमिनियम फॉइल से ढक सकते हैं। और आप इसे जो है सनलाइट में रख सकते हैं, धूप में, ताकि अच्छे से जितने भी नीम और जो तुलसी के पत्ते हैं वो अच्छे से इन्फ्यूज हो जाए। और आप इसे लगा कहाँ कहाँ सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं, मैं यही बता देती हूँ। अगर आपकी स्किन में पिंपल्स हैं, एक्ने प्रोन स्किन है, या आपकी स्किन ऑयली है, या आपकी स्किन पे किसी तरह का रैशेस है, तो आप तब अपने फेस पे लगा सकते हैं। आप रात को लगाएं और इसको सुबह आपके देखेंगे आपकी स्किन जो है तीन से चार दिन देखेंगे आपकी स्किन पे जितने भी पिंपल्स वगैरह हैं वो सूख रहे हैं, जितने भी रैशेस हैं वो भी ठीक हो रहे हैं। एंड सेकंड थिंग, अगर आपके बालों में डैंड्रफ है या आपके बालों में लीज हैं, जुए हैं, या आपके स्किन जो है आपके बालों में किस तरह की इचिंग होती है, खुजली होती है, तो आपके स्कैल्प को भी अच्छे से हाइड्रेट करता है। साथ ही साथ इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होती है, ये एक तरह से एंटीसेप्टिक का काम करता है। और अगर आपका किसी तरह से आपके जो है जो एड़ियां जो फट जाती हैं सर्दियों में, आप तब भी लगा सकते हैं। और आप अपने नहाने के तेल में भी इसे, नहाने के पानी में भी इसे कुछ जो एक दो ढक्कन डाल दें। और फ्रेंड अगर ये जो एक तरह से जो मच्छर को भगाने का भी काम करता है, अगर आपके ज़्यादा मच्छर वगैरह हैं तो आप अपने पूरी बॉडी में लगा सकते हैं, तो आपको मच्छर बाइट नहीं करेगा। तो I hope आपको आज का जो है नीम और जो है तुलसी का ऑयल आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं किसी नए तेल या नई होम रेमेडी के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.